बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिरहीम असलामलीकम आज हम बना रहे हैं चनाचाट इसमें मैंने इमली की और हरी जटनी दियार कर लिए लेकिन वह बहुत एजी तरीक है मैं आपको बता दूँगी कि यह कैसे बनी है तो आएए हम चनाचाट बनाना स्टार्ट करते हैं चनाचाट बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप उबले चने एक कप क्यूब्स में कटे उबले आलू एक कप दही एक मिडियम चॉप प्याज एक चॉप टमार्टर दो से तीन टेबल स्पून हरी चटनी चाट से पांच टेबल स्पून हमली की चटनी फ्राई की उई इसमोसा पर्टी वन टी स्पून चाट मसाला वन टी स्पून बना और कुटा जीरा हाफ टी स्पून कुटे उई लाल मिर्च और हाफ टी स्पून काला नमक हमली की चटनी बनाने के लिए ये कप इमली ली थी उसमें डेड़ का पानी डालके उसको दो गेंटा बगो दिया है। फिर उसको हाथ के साथ मसल के छान लिया फिर उसमें मैंने आफ टी स्पून नमग, वन टी स्पून बुना और कुटा जीरा, हाफ टी स्पून पिसी लाल मिर्च, और 4 टेबल स्पून चीनी डालके उसको 10 मिंट मिडियमाच पे पका लिए हरी चटनी के लिए हरा दनिया, पुदीना, हरी मिर्चें, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून बुना और कुटा जीरा और 4-5 टेबल स्पून दही डालके उसको ब्लैंड कर लिए है बोल में हम अब इसमें डालेंगे टमाटर, प्याज, कुबले जने और आलो और इसको मिक्स कर लेंगे अब सर्विंग बोल में डालेंगे इसके ओपर हरी जटनी 2-3 टेबल स्पून इमली की चटनी हम 4-5 टेबल स्पून दढ़ेंगे इसके ओपर फ्राइब की हुई स्मोस हापटी डालेंगे यह हमारी चना चाट रड़ी है अगर आपको यह रेस्पी अची लगे तो इसको लाइक और शेयर करेंगे और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें अलाह अफीज